नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस विडियो में हम डिसकस करेंगे कि अमेंचल टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है अमेंचल टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और अमेंचल टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि अमेंचल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Amantral Tablet का उप्योग Parkinson's Disease होने पर किया जाता है Parkinson's Disease सिर में चोट लगने की वज़़ से या किसी बीमारी की वज़़ से भी हो सकता है Parkinson's Disease होने पर हाथों या पैरों का अपने आप हिलना हाथों या पैरों में कमपन होना हाथों वपैरों की गती धीमी होना खड़े होने में कठिनाई होना, शरीर का संतुलन बनाए रखने में परेशानी होना, चबाने, निगने या बोलने में परेशानी होना और मास पेशियों में अकडन होना आदी लक्षन Parkinson's Disease होने पर हो सकते हैं Amantral एक ब्रैंड नेम है Amantral टैबलेट के अंदर सौल्ट कमपोजिशन Amantadine 100MG होता है Side Effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Amantral टैबलेट की वज़ह से कोई Side Effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Amantral टैबलेट की वज़ह से कुछ सामान्य Side Effects हो सकते हैं जैसे चक्कर आना, मुँ में सूखापन, पैरों में सूजन होना, ब्लड प्रेशर कम होना, नीन ना आना, ध्यान लगाने में परेशानी होना और कब्स होना आदी Side Effects Amantral टैबलेट की वज़ह से हो सकते हैं अब हम डिसकस करेंगे की Amantral टैबलेट को कैसे लेना recommended होता है Amantral टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को Dr. Amantral 100 mg टैबलेट को दिन में दो बार सुबह वर्शाम को लेने की सलाह देते हैं Amantral टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको Amantral टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि Amantral टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए अगर किसी व्यक्ति को Amantral टैबलेट या इसके किसी भी इंग्रिडिन्ट जैसे Amantadine आदी से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को Amantral टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Amantral टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Amantral टैबलेट को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका अमेंचल टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं